हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूँ अर्शिता अग्रवाल, आपकी टीचर, जो मैं आपको पढ़ाती हूँ क्लास 11th की बायो। आज हम बात कर रहे हैं पार्ट 3 में कॉन्शियसनेस आगे वाले पार्ट की। इससे पहले की जो सारी बात थी वो हमने पहले वाले लेक्चर्स में की हैं, तो आपने अगर मेरे पहले वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप प्लीज़ उन्हें जाके पहले देख लीजिए ताकि आपको पूरी आगे की बात समझ में आ सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को Subscribe ज़रूर कर दीजिए और वीडियो को Share कर दीजिए। ओके, चैनल को प्लीज़ करके Subscribe कर दीजिएगा और बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको आने वाली जो जितनी भी वीडियो है उनका नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप इस अमेजिंग क्लास का मज़ा ले सकें। चलिए करते हैं स्टार्ट। तो हमने गाइस उस दिन बात की थी यहाँ से, एक मिनट, ये वाला आपको दिख रहा है इधर, properties of tissues are not present in the constituent, ये वाला, ये प्रॉपर्टीज़ यहाँ से आज हम बात करने वाले हैं, ठीक है। तो आप अपनी बुक अपने साथ रखिए, चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। देखिए, properties of tissues are not present in the constituent cells but arise as a result of interaction among the constituent cell. देखिए, इस लाइन का मतलब ये है कि जो प्रॉप-, जो प्रॉपर्टी एक सेल में होती है, देखिए ये एक सेल है, ठीक है, बहुत, बहुत सारी सेल मिलके क्या बनते हैं, बहुत सारी सेल मिलके बनते हैं टिश्यू, ठीक है, टिश्यू से क्या बनते हैं ऑर्गन्स, और ऑर्गन से बनता है ऑर्गेनिज्म। तो इसमें इस लाइन में ये कहा गया है कि जो प्रॉपर्टी इस टिश्यू में होंगी, जो प्रॉपर्टी इस टिश्यू में होंगी वो एक अकेली सेल में नहीं होगी। सही बात है, जो काम ये सारी सेल मिलके कर सकती हैं वो एक सेल नहीं कर सकती, जो काम पूरा ग्रुप ऑफ सेल कर सकता है वो एक सेल नहीं कर सकती, ठीक है। तो इस लाइन में यही बताया गया है कि जो, जो काम ग्रुप ऑफ सेल्स कर सकती हैं, जो फंक्शंस, वो शायद एक सेल ना कर पाए, वो एक सेल में ना हो। आगे इतनी बात समझ में? चलिए अब चलते हैं आगे। आगे कहाँ से पढ़ेंगे अब हम, यहाँ से देखिए। सिमिलरली, अब ये वाला, ये वाली लाइन पढ़िए, सिमिलरली वाली। Similarly properties of cellular organelles are not present in the molecular constituent of the organelles but arise as a result of interaction among the molecular components comprising the organelle. अब देखिए इसमें क्या कहा गया है, इसमें कहा गया है कि देखिए ऑर्गेनिल क्या है, पहले सेल बना, सेल से टिश्यू बनी, टिश्यू से सेल ऑर्गेनिल, जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया है, ठीक है। जो प्रॉपर्टी माइटोकॉन्ड्रिया में होगी वो उसको बनाने वाले जो केमिकल हैं या जो भी और, अ, स-, ये जितने भी सेल्स हैं वो उनमें नहीं होगी। तो वही वाली बात है, जो प्रॉपर्टी उस, जो काम माइटोकॉन्ड्रिया कर सकता है वो उसको बनाने वाले, अ, मॉलिक्यूल्स थोड़ी ना कर सकते हैं। यही वाली बात इसमें कही गई है, जो काम सब मिलके कर सकते हैं वो काम एक गुर-, एक सेल नहीं कर सकती, ठीक है। आगे इतनी बात समझ में अब आपको, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ से, ये दिस, ये वाला दिस जो है, this interaction result in emergent properties at a higher level of organism. अब देखिए ये जो इंट्रैक्शन है, इंट्रैक्शन क्या मतलब है, जो बहुत सारी सेल मिलके कर रही हैं और उनके बीच का जो इंट्रैक्शन हो रहा है। तो इसमें ये बताया गया है कि दिस इंट्रैक्शन रिजल्ट, जो ये इंट्रैक्शन हो रहा है क्या रिजल्ट करता है, इमरजेंस प्रॉपर्टी का करता है। अब आप कहेंगे मैम इमरजेंट का क्या मतलब है, इमरजेंट का मतलब होता है इवॉल्विंग प्रॉपर्टीज़। क्या मतलब होता है? इवॉल्विंग, इवॉल्विंग प्रॉपर्टीज़, ठीक है। इवॉल्विंग प्रॉपर्टीज़ मतलब देखिए, पहले हम जब हमारा जब जो हमारा जब डेवलपमेंट हो रहा था, हम डेवलप हो रहे थे होमोसैपियंस, हम जो ह्यूमन है डेवलप हो रहे थे, हम पहले हम कैसे थे और अब हम कैसे हैं। पहले हम चिंपैंजी की तरह थे, लेकिन अब हम धीरे धीरे अपनी आवश्यकता अनुसार हम पूरा इवॉल्व होते गए, इवॉल्यूशन होता गया हमारे में, ठीक है। तो ये सब इसमें दे रखा है। आगे इतनी बात समझ में। Complexity at all level, सही बात है। ये जो फिनोमिना है, ये जो फिनोमिना है पूरा ऑल लेवल्स पे चलता रहता है, ठीक है। Therefore we can say that living organism are self replicating, सही बात है। लिविंग ऑर्गेनिज्म कैसे होते हैं? सेल्फ रेप्लिकेटिंग होते हैं, सेल्फ रेप्लिकेट करते हैं ना खुद को, है ना। एक, एक ऑफ स्प्रिंग डेवलप करते हैं, रिप्रोड्यूस करते हैं, हम इवॉल्व करते हैं, सही बात है। इवॉल्यूशन होता है, सेल्फ रेगुलेटिंग, अपने आप को रेगुलेट करते हैं, interactive system capable to responding to external stimuli. ये जो एक्सटर्नल स्टिमुलाई वाली बात है, हम कैसे उसके, जो उसको हम स्टिमुलाई को क्या करते हैं, हम उनके अगे उनके अगेंस्ट जो हम एक्शन करते हैं, कुछ भी हम करते हैं, ये सब मैंने आपको पहली वीडियो में बता रखा है कि इसे इरिटेबिलिटी कहते हैं और ये कैसे काम करती है, कैसे क्या होता है। तो आप पहली वाली वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। Biology is the story of life on earth, सही बात है। इसमें क्या डेफिनेशन दे दी NCERT ने कि बायोलॉजी क्या है, बायोलॉजी क्या है, is the story of life on earth, सही बात है। अर्थ पे क्या है, लाइफ की स्टोरी है, पूरा बायोलॉजी में हम लाइफ ही तो पढ़ते हैं। Biology the story of evolution of living organism on earth, सही बात है। लिविंग ऑर्गेनिज्म का अर्थ पे जो इवोल्यूशन हुआ है सब पढ़ेंगे अभी हम, बायोडाइवर्सिटी पढ़ेंगे, इवोल्यूशन पढ़ेंगे, ये सब ये है। All living organism present, past and future are linked to one another by the sharing of the common genetic material. देखिए ये कॉमन जेनेटिक मटेरियल क्या है, डीएनए। देखिए हम बात करें पास्ट की या प्रेजेंट की या फ्यूचर की, सब में क्या कॉमन है, शेयरिंग करते हैं हम कॉमन जेनेटिक मटेरियल जो होता है कि डीएनए। डीएनए तो पहले भी था, हम इवॉल्व इवॉल्व हो रहे हैं, धीरे धीरे इवॉल्यूशन हो रहा है, तब भी डीएनए तो हमेशा ही है ना, बट ये वेरी करता है कैसे। अब देखिए एक बात बताइए कैसे कनेक्ट है अर्थ, मतलब ये अर्थ पे जो लाइफ है, चाहे हमारी चाहे प्लांट्स हो, कैसे कनेक्ट है। अब आप एप्पल काटते हैं उसका बीज का देखिए, और जो आप नाशपाती काटते हैं उसके बीज का देखिए, दोनों का सेम है तो कुछ तो कनेक्शन है ना, तो लिंक्ड है ये, एक, एक से एक जुड़ा हुआ है, पूरा पूरा सिस्टम जुड़ा हुआ है। आज हम बात करते हैं डाइवर्सिटी। अच्छा डाइवर्सिटी क्या होती है, चलिए बताइए डाइवर्सिटी क्या होती है। देखिए डाइवर्सिटी क्या है, हमारी इतनी बड़ा जो कितने सारे इस कितने मिलियंस ऑफ स्पीशीज़ हैं, है ना, मिलियंस ऑफ कुछ स्पीशीज़ तो ऐसे हैं जिनके बारे में अभी तक हम कुछ जान भी नहीं पाए, और जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उनके बारे में तो हम एक परसेंट से भी, जो हमारे साइंटिस्ट हैं एक परसेंट से भी कम जानते हैं। जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट है उसमें इतने सारे इंसेक्ट हैं जिनके बारे में आज तक पता नहीं लगाया जा सका है। अच्छा डाइवर्सिटी क्या होती है, देखिए बर्ड्स देखिए कितने प्रकार की होती हैं, कितने प्रकार की बर्ड्स होती है। इंसेक्ट्स देख लीजिए कितने प्रकार के इंसेक्ट्स होते हैं, ये सब क्या है, डाइवर्सिटी है, ये विविधता जिसे हम बोलते हैं, ठीक है। बायोडाइवर्सिटी मतलब जैव विविधता, डाइवर्सिटी मतलब विविधता, कितने प्रकार के डिफरेंट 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 ऑर्गेनिज्म है, है ना। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं इसमें से।
If you look around you will, uh, if you look around you will see a large variety of living organism. सही बात है, आप अपने चारों तरफ देखिए कितनी सारी वैरायटी है, है ना, है। उसमें देख लीजिए, बर्ड्स में देख लीजिए, अलग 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 तरीके के बर्ड्स देखने को मिलते हैं, इंसेक्ट्स देखने को मिलते हैं। और इधर चले जाइए आप, ए, अ, इसमें चले जाइए फॉरेस्ट वगैरह, इसमें तो और अलग अलग टाइप के देखने मिलेंगे। Be it potted plants, insects, birds, your pets और अदर एनिमल्स एंड प्लांट्स, जो मैंने आपको बता दिया। There are also several organism that you can not see with your naked eye. अभी किसकी बात कर रहे हैं, ये बात कर रहे हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म की, लाइक अमीबा हो गया, पैरामीशियम हो गया, इनको हम अपनी आँखों से नहीं देख सकते ना बिना माइक्रोस्कोप के, ये उनकी बात कर रहे हैं। But they are all around you, लेकिन ये हमारे चारों तरफ हैं। देखिए अमीबा कहाँ पाया जाता है, नाले में पाया जाता है, गंदे पानी में पाया जाता है पैरामीशियम भी। और ऐसे भी देखिए हमारे हाथों में भी अभी बै-, बैक्टीरिया, तभी तो कोविड के का-, वायरस है हमारे हाथों में, बैक्टीरिया हैं, तभी तो हम कहते हैं उन्हें हम देख नहीं पाते, लेकिन हमारे, हमारे आसपास हैं वो, तभी तो कहते हैं बार बार हाथ धोने चाहिए ज़रूर। If you were to increase the area that you make observation in the range and variety of organs that you see would increase. देखिए जैसे जैसे हम एरिया को, जैसे जैसे हम उस एरिया को एक्सप्लोर करेंगे, उस एरिया में जाएँगे तो हमें बहुत सारी वैरायटी देखने मिलेंगी, है ना। मैंने अभी आपको बोला अगर आप फॉरेस्ट में जाएँगे तो आपको और ज़्यादा वैरायटी देखने मिलेंगी जो यहाँ नहीं मिलती। यहाँ पे हम इस वाली लाइन पे देखिए, ये वाला, obviously you were, you were to visit a dense forest. देखिए मैंने क्या बोला है, ऑब्वियसली आप कभी गए होंगे डेंस फॉरेस्ट में, you would probably see a, एक minute, you, you would probably see a much greater number and kinds of living organism in it. वो देखो वही वाली पूरी बात आ रही है कि हम कभी फॉरेस्ट में जाएँगे, फॉरेस्ट में अगर हम कभी गए तो वहाँ पे कितनी सारे प्रकार के इंसेक्ट्स देखने मिलते हैं और, और जो है एनिमल्स देखने मिलते हैं, बर्ड्स देखने मिलती हैं, मिलती हैं ना। इ-, आप जू, जू चले जाइए, आप वहाँ पे भी आपको कितने प्रकार का देखने मिलेगा। Each different kind of plant, animal और organism that you see represent a species. देखिए हम जो भी चीज़ें देखते हैं वो सब क्या रिप्रेजेंट करती हैं, वो स्पीशीज़ को करती हैं, जाति उनकी जनजाति को करती है, स्पीशीज़ को करती है। The number of species that are known and describe range between, ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये डेटा पूछ लिया जाता है कभी कभी उसमें नीट में भी, 1.7 टू 1.8 मिलियन स्पीशीज़ अभी तक डिस्क्राइब करी जा चुकी हैं। This refers to biodiversity. सही बात है, ये सब विविधता ही तो है, 1.7 से 1.8 मिलियन तक स्पीशीज सब बायोडाइवर्सिटी तो है। और the number and a types of organism present on earth. We should remember here that as we explore new areas and even old ones, new organism are continuously being identified. देखिए या तो हम नया एरिया एक्सप्लोर करें जाएँ या पुराने एरिया में, हमें जो ये न्यू ऑर्गेनिज्म है ये हमें आइडेंटिफाई या हमें देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। अच्छा, अब बात करते हैं यहाँ से। As stated earlier there are millions of plants and animals in the world. सही बात है, पहले ही बता दिया गया इन्होंने कि बहुत सारे प्लांट्स, मिलियंस ऑफ प्लांट्स हैं और एनिमल्स हैं इन द वर्ल्ड में। इत-, कितनों को तो हमें पता भी नहीं है कि वो हैं, हमने उन्हें आज तक देखा भी नहीं है। We know the plants and animals in our own area by their local names. देखिए अब एक बात देखिए, इस वाली लाइन में क्या है ये।
ये वी नो वाला, ठीक है, वी नो वाली लाइन देखिए, इसमें लिखा गया है कि हम जो प्लांट्स हैं और जो एनिमल्स हैं उनको अपने अपने एरिया में अपने लोकल नेम से जानते हैं, जानते हैं ना। अब किसी के यहाँ, हमारे यहाँ चिड़िया बोलते हैं, वो छोटी सी जो होती है, छोटी सी चिड़िया, किसी के यहाँ कुछ बोलते हैं, किसी के यहाँ कुछ बोलते हैं, है ना, मैना बोलते हैं, कुछ भी बोलते हैं। अच्छा, हमारे यहाँ आलू है, हमारे यहाँ पटाटो बोलते हैं, किसी के यहाँ कुछ बटाटा बोलते हैं, किसी के यहाँ टोडो पता नहीं क्या करके बोलते हैं। तो हम सब क्या जानते हैं, हम उनके अपने लोकल नेम से जानते हैं। हम कहीं और जाएँगे तो वो हमसे कहता रह जाएगा पटैटो और ये सब, हमें तो पता ही नहीं चले, वो हमें बटाटा बटाटा करता जाएगा, हमें पता ही नहीं चलेगा ये क्या बोल रहा है, क्योंकि हम तो उसे पटैटो के नाम से जानते हैं, है ना, जानते हैं नहीं जानते हैं। तो देखिए अब इसको, अब इसको पूरा, इसको, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्या करा गया, साइंटिस्ट ने क्या किया, उन्होंने कहा कि इसको सिर्फ हम एक नेम दे देते हैं, क्या एक नेम दे देते हैं, ताकि मतलब लोकल नेम से तो जाने ही जाएँगे, लेकिन अगर हम इन्हें वो वाला नेम दे देंगे, ठीक है, अगर हम इन्हें वो वाला नेम दे देंगे जिसे हमने कहा है साइंटिफिक नेम, अगर इन्हें हम साइंटिफिक नेम दे देंगे तो हम वो वाला नेम लेंगे तो ये पूरे ऑल ओवर द वर्ल्ड जाने जाएँगे उस नेम से। लोकल नेम से तो हम आपस में जानेंगे, लेकिन हम कहीं बाहर गए, हम अमेरिका गए, हम कहीं गए और हमने, हमने, हमें, हमें लगा कि हमें आम खाना है, तो हम क्या कहेंगे, हमें मैंजीफेरा इंडिका खाना है, ठीक है। अगर उन्हें मैंगो समझ नहीं आया तो, तो वो एकदम समझ जाएँगे कि इन्हें मैंगो खाना है, है ना। तो हम इस प्रॉब्लम से निकलने के लिए साइंटिस्ट ने क्या किया, एक नेम का पूरा सिस्टम बनाया, उसे क्या बोलते हैं, हम नॉमेनक्लेचर बोलते हैं। अब बात करते हैं नॉमेनक्लेचर के रूल्स क्या होते हैं, क्या सभी चीज़ें होती हैं, स्पीशीज़, जीनस, इन सब की बात करेंगे अब, ठीक है। चलिए तो बात करते हैं यहाँ से। These local names would vary from place, मैंने भी बताया लोकल नेम से प्लेस टू प्लेस वेरी करते हैं, चेंज होते रहते हैं। Even within a country, country में भी होता है। अब यहाँ हम कुछ और बोलेंगे, इधर हम यूपी की साइड कुछ और बोलेंगे, नॉर्थ की साइड, साउथ में उस, उसको कुछ और बोलेंगे, तो हमारे समझ में नहीं आएगा। Probably you would recognize confusion that would be created if we did not find ways and means to talk to each other to refer to organism we are talking about. देखिए इस कन्फ्यूज़न से निकलने के लिए हमने नॉमेनक्लेचर का सहारा लिया, यही पता है। अब यहाँ से देखिए, hence hence there is a need of standardize the naming of living organism such that a particular organism is known by the same name all over the world. देखिए मैंने यही बताया गया, लोकल नेम्स तो चलते रहेंगे, लेकिन एक ऐसी कोई चीज़ बताओ जिससे उसको पूरी दुनिया में जाना जाए जिस नेम से। और इस प्रोसेस को हमने क्या बोल दिया, इस प्रोसेस को बोल दिया नॉमेनक्लेचर। आगे बात समझ में, नॉमेनक्लेचर क्या है? नॉमेनक्लेचर एक ऐसी प्रोसेस है जिससे, जिस नेम से उस ऑर्गेनिज्म को या उस फ्रूट को या उस वेजिटेबल को पूरे वर्ल्ड में एक नेम से जाना जाएगा। वो नेम देने के लिए जो प्रोसेस अपनाई गई उसको क्या बोल दिया, नॉमेनक्लेचर। ऑब्वियसली नॉमेनक्लेचर और naming is only possible when the organism is described correctly and we know to what organism the name is attached to.
देखिए अब हमने एक हमने आ, क्या करा, जैसे कि हमारी क्लास में बहुत सारे बच्चे होते हैं, हमारे ठीक है, क्लास में बहुत सारे बच्चे होते हैं, तो किसी को अच्छा या किसी को बुरा टैग करने से पहले हमें उसके बारे में पूरी बात जाननी पड़ती है, नहीं पड़ती है कि हाँ इस बच्चे में क्या क्वालिटी है जिससे ये अच्छा बनता है और इसमें क्या क्वालिटी है जिससे ये बैड बनता है। वैसे बैड कोई नहीं होता, लेकिन मैं एक जनरल बात बता रही हूँ, ठीक है। चलिए, तो उसके लिए हमने क्या करा, उनको पहले आइडेंटिफाई किया। आइडेंटिफाई करना हमें ज़रूरी हुआ ना उनको। ऐसे इसमें जब किसी को नाम देने से पहले उसको पूरा आइडेंटिफाई तो करना होगा ना कि हम किस बेसिस पे नाम दे रहे हैं, क्या आइडेंटिफिकेशन है, यही बताया गया। और this is identification, इसे ही हमने आइडेंटिफिकेशन का। आ रही है आपको इतनी, आप कमेंट में बताते नहीं हैं, आप कमेंट में बता दी आ, बता दिया करिए कि आपको बात समझ में आ रही है और किसमें आपको प्रॉब्लम हो रही है। देखिए अब बात करते हैं यहाँ से, in order to facilitate the study number of scientist have establish procedure to assign a scientific name to each non organ. सही बात है, बहुत सारे साइंटिस्ट बैठे बैठे होंगे इन सबको नाम देने के लिए, है ना, सबको आइडेंटिफाई करने के लिए, नेम देने के लिए, तो ये पूरा इसमें ये दे रखा है। और हर ऑर्गेनिज्म को जानने के लिए, साइंटिफिक नेम देने के लिए, उन्हें असाइन करने के लिए। अब यहाँ से देखिए, this is accessible for biologist all over the world. Biologist ने करा पूरे वर्ल्ड में। For plant scientific names are based on, अच्छा ये वाली बात याद रखिए, ये जो है इस यहाँ से साइंटि फॉर प्लांट्स के लिए scientific names are based on agreed principle and criteria which are provided in international code of botanical nomenclature. देखिए प्लांट्स के बारे में सारी जानकारी कहाँ पे थी, यहाँ पे आई सी बी एन में। एक मिनट, ये आई सी बी एन दिख रहा है, इसकी आई सी बी एन की फुल फॉर्म याद कर लीजिएगा, बहुत बार एग्जाम्स में पूछी गई है। आई सी बी एन क्या है, international code for botanical nomenclature. देखिए जहाँ पे बॉटनी वर्ड आ जाए वहाँ पे कहाँ किसकी बात करेंगे हम, वहाँ पे बात करेंगे हम प्लांट्स की, ठीक है। और जहाँ पे जूलॉजिकल वर्ड आ जाए यहाँ पे किसकी बात करेंगे हम, यहाँ पे बात करेंगे हम एनिमल्स की। आ गई आपको बच्चों इतनी बात समझ में। जहाँ पे प्लांट्स की बात आ, जहाँ पे बॉटनी की बात आ जाए वहाँ समझो प्लांट्स की बात हो रही है, जहाँ जूलॉजी की बात आ जाए वहाँ पे समझो एनिमल्स की बात हो रही है। तो जो भी डाटा हमारा प्रोवाइड था, प्रिंसिपल जो थे वहाँ पे, सिद्धांत जो थे हमारे आई सी बी एन में, उनके आई सी बी एन बॉटनिकल है, बॉटनी लिखा हुआ है तो ऑब्वियस सी बात है प्लांट का ही करेंगे हम वहाँ से लेके। You may ask how are animals name, अब आप पूछेंगे एनिमल्स का कैसे नेम दिया गया, तो animal taxonomist have evolved international code of zoological nomenclature. आ गई। The scientific names ensure that each organism has only one name. सही बात है, साइंटिफिक नेम क्या इंश्योर करता है, क्या सुनिश्चित करता है कि जो हर एक ऑर्गेनिज्म का अपना एक ही नाम हो। ये तो नहीं अब उसके भी बहुत बहुत सारे नामों से बचने के लिए तो हमने एक नाम करा था बस। Description of any organism should enable the people in any part of the world to arrive the same name. देखिए इसमें यही वाली बात लिखी है कि एक ऐसा नेम हो जिससे पूरे पूरे वर्ल्ड में उस नेम से उस चीज़ को जाना जाए।
They also ensure that such a name has not been use for any other known organism. ये भी, ये भी इंश्योर करा गया कि जो नेम हम रख रहे हैं ना, जैसे कि कुछ भी हमने नेम रखा, जो भी हमने नेम रखा वो इसी, इसी वाले ऑर्गेनिज्म का हो, इसी वाले ऑर्गेनिज्म का, ठीक है, किसी और का ना हो। जैसे कि, अ, मटर, पी जो होती है उसका नाम पाइसम सटाइवम होता है, तो ये सिर्फ पाइसम सटाइवम पी का ही नाम हो, मैंगो का नाम ना हो। हम पाइसम सटाइवम बोल रहे हैं तो एकदम से पी की इमेज आए दिमाग में, किसी और की ना आए। तो मतलब एक जो और एक जो प्लांट था, मतलब जैसे मटर है तो मटर का नाम पाइसम सटाइवम दिया गया, तो ये सिर्फ मटर का ही रहे और किसी का ना हो। जैसे इंसानों में तो क्या है, बहुत मोनू कित्तों का नाम होता है, मोनू, मोनू शर्मा, गुड्डू शर्मा, है ना, इसमें ऐसा नहीं दिया गया। Biologist follow universally accepted principle to provide scientific names to known organism. Each name has two components. अब इसमें क्या करा गया है, देखिए पहली बात तो ये बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर था। बाइनोमियल, बाई का मतलब क्या हो गया टू, और नोमियल का मतलब हो गया नेम, ठीक है, टू नेम हो इसमें। साइंटिफिक जो नेम था, साइंटिफिक नेम जो हम दे रहे थे उसमें साइंटिस्ट ने क्या कहा कि इसमें टू नेम हो, क्या नेम हो, टू। पहला क्या शो करे जीनस, और दूसरा क्या शो करे स्पीशीज़, जीनस और स्पीशीज़। आगे इतनी बात समझ में। अच्छा ये दिया किसने था, नेम किसने दिया था, कार्लस लीनियस ने। किसने दिया था, कार्लस लीनियस ने ये नेम दिए थे उन्होंने, ठीक है। चलिए इतनी बात हो गई हमारा कि टू का है। अब देखें यहाँ से each name has two components, the generic name and the specific epithet. देखिए जेनरिक नेम कौन सा हो गया, जीनस, ठीक है, और ये स्पेसिफिक एपिथेट कौन सा हो गया, स्पीशीज़। अच्छा इसमें एक और बात कही गई, इसमें ये कहा कि जीनस जो लिखेंगे हम, जीनस का जो पहला वर्ड लिखेंगे वो कैपिटल लिखेंगे और स्पीशीज़ का जो पहला वर्ड लिखेंगे वो स्मॉल लिखेंगे। ये पूछ लिया जाता है और बहुत बार एग्जाम्स में कि इसमें जो साइंटिफिक नेम आपको लिख के दे देंगे और पूछेंगे इसमें गलती क्या है, तो गलती बस इतनी सी होगी, जीनस का जो नेम होगा क्या होगा, जीनस का नेम कैपिटल से होगा और स्पीशीज़ का नेम किससे होगा, स्मॉल से होगा। देखिए एस माने स्पीशीज़, एस माने स्मॉल, ऐसे करके आप याद रख सकते हैं, ठीक है। अब इसको देखिए, generic name and the specific epithet, the system of providing a name with two component is called binomial nomenclature. मैंने अभी आपको बता दिया binomial nomenclature, bi means two और नॉमियल मीन्स नेम। आगे की बात समझ में। This naming system given by Carolus Linnaeus, देखिए इसको याद कर लीजिए, सिस्टम किसने दिया था, कार्लस लीनियस ने दिया था। Is being practiced by biologists all over the world. This naming system using a two-word format was found convenient. Let us take the example of mango. चलिए मैंगो का एग्जाम्पल ले लेते हैं। चलिए आइए। The scientific name of mango is written as Mangifera indica. ये देखिए ये लिखा है, ये लिखा है मैंजीफेरा इंडिका। ये क्या है मैंजीफेरा, यह है जीनस, और ये क्या है इंडिका, यह है इसकी स्पीशीज़।
ठीक है, मैंजीफेरा क्या है, जीनस, और स्पीशीज़ क्या है, इंडिका। स्पीशीज़ सबसे छोटी होती है जिससे हम जानते हैं, और किंगडम सबसे बड़ा होता है। आ गई, यह भी पूरा चार्ट बनवा दूँगी मैं आपको, एक मिनट बस इसको क्लास को कंप्लीट करके फिर बनवाते हैं आपको। Let us see how it is a binomial name. In this name Mangifera represent the genus. मैंने आपको बता ही दिया मैंजीफेरा क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, जीनस को रिप्रेजेंट कर रहा है। पहला वाला नेम जीनस को करता है, दूसरा वाला नेम इंडिका स्पीशीज़ को करता है। पहला वाला नेम जो लिखा जाता है वो जीनस का कैपिटल से लिखा जाता है, स्पीशीज़ का स्मॉल से लिखा जाता है। Indica is a particular species और अ स्पेसिफिक एपिथेट। ये स्पेसिफिक एपिथेट से कंफ्यूज मत होना, स्पीशीज़ को ही बोल रहे हैं लोग। अदर यूनिवर्सल रूल्स, अब देखिए रूल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वन टू थ्री फोर, ये जो रूल्स है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए बात करते हैं पहले रूल की। पहला रूल इन्होंने ये बताया कि जो बायोलॉजिकल नेम होगा वो लैटिन लैंग्वेज में होगा। अब आप कहेंगे मैम लैटिन लैंग्वेज में क्यों होगा, ये हमारे हिंदी इंग्लिश इसमें भी तो हो सकता था ना। देखिए लैटिन लैंग्वेज में इसलिए होगा क्योंकि सबसे ज़्यादा पुरानी लैंग्वेज है और एक स्टेबल लैंग्वेज है। इंग्लिश में क्या होता है, इंग्लिश में तो जो है वैरायटी आती रहती है वर्ड्स की, अन सबसे ज़्यादा अनस्टेबल लैंग्वेज है इंग्लिश, बहुत ज़्यादा वैरायटी आती रहती है। ऑक्सफोर्ड हर साल एक वर्ड जोड़ता रहता है, लेकिन लैटिन में कभी भी कोई भी जो है वैरायटी नहीं आई है, ये सबसे ज़्यादा स्टेबल लैंग्वेज है। अच्छा, अब आप कहेंगे मैम संस्कृत भी तो हो सकती है। हाँ, संस्कृत इसको कर सकते हैं, अगर लैटिन लैंग्वेज को रिप्लेस किया गया किसी से तो संस्कृत से ही किया जाएगा, लेकिन ऐसा होगा नहीं कि करा जाए, इसलिए हम बस आप इतना समझिए कि इसे लैटिन लैंग्वेज में लिखते हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा स्टेबल लैंग्वेज और सबसे ज़्यादा पुरानी लैंग्वेज है। एंड रिटर्न इन इटैलिक्स, ठीक है, लैटिन लैंग्वेज में लिखे हैं और इटैलिक्स में लिखे हैं। लैटिन लैंग्वेज से वर्ड्स लिए गए हैं, इन्हें जैसे लैटिनाइज्ड कर दें और डिराइव फ्रॉम लैटिन वर्ड से ही सारे वर्ड्स लिए गए हैं, लैटिन लैंग्वेज से ही सारे वर्ड लिए गए हैं। और इन्हें लिखा कैसे गया है, इन्हें लिखा गया है इटैलिक्स में। जो टेढ़ा टेढ़ा लिखते हैं ना, ऐसे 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 टेढ़ा टेढ़ा टेढ़ा, वो वो क्या हो गया उसमें इटैलिक्स में। अच्छा, अब आप कहेंगे मैम हम तो हाथ से नहीं लिख पाएँगे इटैलिक्स, तो हमें कैसे पता चलेगा? तो इससे बचने के लिए आपको जैसे कि हमने कुछ हमने लिखा मैंजीफेरा इंडिका ही लिख देते हैं, चले मैंजीफेरा इंडिका। अब मैंने तो ये इटैलिक में नहीं लिखा और इसमें तो रूल है पहले में कि हमें इटैलिक में लिखना है, है ना, इटैलिक में लिखना है हमें, तो इससे बचने के लिए हम इसको अंडरलाइन कर देंगे। ठीक है, जब हम हैंड रिटन कुछ भी लिखते हैं तो हम उसे अंडरलाइन कर देते हैं, हो गया हमारा इटैलिक में। और जब हम प्रिंट करेंगे तो, तो हम इटैलिक्स में निकाल ही लेंगे प्रिंट, है ना। अब देखिए the first word in यही है ना Latin respective of their origin, ठीक है। The first word in a biological name represent the genus, ये तो बहुत बार अब आपको रट गया होगा। फर्स्ट वर्ड जीनस को करता है, सेकंड कंपोनेंट स्पेसिफिक एपिथेट को करता है, स्पीशीज को करता है। Both the word in a biological name, दोनों ही वर्ड बायोलॉजिकल नेम होते हैं। When hand written are separately underline. देखिए आगे बात, जो हैंड रिटन है उसको अंडरलाइन कर देंगे, अगर प्रिंट करेंगे तो इटैलिक्स में निकाल लेंगे। अच्छा हाँ, इसमें एक बात और है, कहीं आप पूरे को मत कर देना ऐसे, कहीं आप मैंजीफेरा इंडिका को लिया और पूरे को कर दिया, ना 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 ना, मैंजीफेरा को अलग करना। एक मिनट, जैसे कि अब पाइसम सटाइवम का ले लेते हैं, पाइसम सटाइवम, कहीं आप सोचो मैम ने ऊपर नीचे लिखा है तो हम अगर एक, एक लाइन में लिखेंगे तो एक साथ कर देंगे ना, अलग ही करना है। पाइसम को अलग करना है, सटाइवम को अलग अंडरलाइन करना है, याद रखना ये वाली बात। बोथ the birds इन, ये तो हो गया ना पूरा। अब अच्छा, the first word denoting the genus, फिर वही बात आ गई, फर्स्ट वर्ड क्या डिनोट कर रहा है, जीनस तो कर रहा है कैपिटल, देखिए आगे कैपिटल लेटर से स्टार्ट हो रहा है। While the specific epithet start with a small letter, small, it can be illustrated with the example of Mangifera indica. आगे आपको सारे, अब आप बहुत सारे साइंटिफिक नेम लेना, उनको देखना, जीनस, स्पीशीज, कैपिटल लेटर और स्मॉल लेटर, और अलग से अंडरलाइन, अलग से अंडरलाइन करना है। जैसे कि लिखा है मैंजीफेरा इंडिका, मैंजीफेरा को अलग अंडरलाइन करेंगे, इंडिका को अलग अंडरलाइन करेंगे। आगे बात समझ। अब बात करते हैं name of the author appear. देखिए अब कई बार क्या होता है, name of the author appears after the specific epithet. किस, कई बार क्या होता है, जैसे मैंजीफेरा इंडिका है, इसको नाम किसने दिया, कार्लस लीनियस ने दिया है। तो मैंजीफेरा इंडिका के बाद ये लिखा हुआ आ जाएगा L I double N, Linn. तो इसका क्या मतलब है, लिन क्या है, कार्लस लीनियस का है। अब देखिए, name of the author appears after the specific epithet that is at the end of the biological name and is written in an abbreviated form. Example Mangifera indica Linn. देखिए आगे पूरा मैग्नीफेरा इंडिका लिन, देखिए लिन, आगे बात समझ में। It indicates that this species was first described by Linnaeus. ये क्या इंडिकेट कर रहा है कि जो स्पीशीज थी इसको डिस्क्राइब किया था पहली बार लीनियस ने डिस्क्राइब किया था। Since it is nearly impossible to study all the living organism, it is necessary to devise some means to make this possible. This process is classification. देखिए जितने सारे, अभी मैंने आपको क्या बोला कि हम वन परसेंट का वन परसेंट भी नहीं जानते हम अपने माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बारे में, सोचिए कितने सारे होंगे। ऐसे ऑर्गेनिज्म देखिए कितने सारे होंगे जिनके बारे में हम नहीं जानते। इसको इजी बनाने के लिए हमने क्या किया, हमने किया क्लासिफिकेशन। ठीक है, अब क्लासिफिकेशन में क्या होगा, जैसे कि हमने आ, आ, हमें फिशेस, हमें जो एक फिश, फिशेस कौन से क्लास में आती है अभी सब मैं बताऊंगी आपको आगे कि कौन कौन सी क्लास में क्या आता है, आर्थ्रोपोडा, स्पीशीज़, ये सब क्या होते हैं, ये सब बताऊंगी। तो हमने आ, जो आर्थ्रोपोडा का एक एक ऑर्गेनिज्म के बारे में पढ़ लिया है ना, सारे उसके फीचर्स पढ़ लिए हमने। तो क्या होगा, आर्थ्रोपोडा में जितने भी एनिमल्स होंगे आने वाले, उनके थोड़े थोड़े फीच-, जो फीचर्स हैं वो सेम रहेंगे। आगे आपको इतनी बात समझ में, आगे आपको इतनी बात समझ में। चलिए, तो इसलिए हमने इसका क्या किया, पूरा क्लासिफिकेशन कर दिया। अब क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे अब हम कल, और क्लासिफिकेशन में क्या पढ़ेंगे, किंगडम, जीनस, स्पीशीज़, क्लास, ये सब क्या होता है और अच्छे से समझेंगे। आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो, आ, लाइक कर दीजिएगा और चैनल को ज़रूर ज़रूर Subscribe कर दीजिए। मुझे देखिए बार बार कहने की आदत नहीं है, चैनल को Subscribe कर दीजिए, लेकिन आप फिर भी कर दीजिएगा। Okay, bye, have a nice day.